हेलो बच्चों, आज के इस video में त्रैमासिक परीक्षा 2021-22 के लिए कक्षा 11वीं के विषय भौतिक विज्ञान के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं, त्रैमासिक परीक्षा आपके नज़दीक आ गई है, तो इसके लिए आपको तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। हर परीक्षा इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि जो त्रैमासिक परीक्षा है आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपके इसके वार्षिक में अंक जुड़ेंगे और यदि वार्षिक परीक्षा नहीं होती है किसी परिस्थिति के चलते तो आपके इसी से आपका रिजल्ट बन सकता है। तो इसके लिए आपको इसकी तैयारी अच्छे से करनी होगी। तो देखिए, हम इसमें आज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके देखने वाले हैं, जो जो चैप्टर्स आपके पूछे जाने हैं, क्योंकि रिड्यूस सिलेबस है उसको हटा दिया गया है। जो पूछे जाने वाला चैप्टर्स है, पूछे जाने वाले जो चैप्टर्स हैं उनके ही क्वेश्चन हम इस video में देखेंगे। तो पूछे जाने वाले अध्याय आप देख सकते हैं। अध्याय एक है भौतिक जगत, मापन एवं मात्रक, समतल में गति, कार्य, ऊर्जा और शक्ति, ये आपके अध्याय पूछे जाने हैं। जो अध्याय हटाए गए हैं उनके हम क्वेश्चन नहीं लेंगे इसमें, ठीक है, क्योंकि पूछे ही नहीं जाने हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं, जो सबसे पहले हम वस्तुनिष्ठ प्रश्न आपके इसमें video में बताने वाले हैं, क्योंकि जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न है आपके इस बार काफ़ी ज़्यादा पूछे जाने हैं। जो 32 मार्क्स के आपके वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जाने हैं, ऐसा उसमें था। तो हो सकता है आपके साइंस में कम पूछे जाएँ, क्योंकि फिजिक्स में कम ही पूछे जाते हैं, बीस ही पूछे जाते थे, तो हो सकता है आपके कुछ कम भी पूछे जाएँ, लेकिन जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न है वो ज़्यादा पूछे जाने हैं इस बार। तो सबसे पहले हम सही विकल्प देखते हैं, रिक्त स्थान देखेंगे, सही जोड़ियाँ देखेंगे, उसके बाद जो आगे के क्वेश्चन है वो देखेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, प्रकाश के कणिका सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, तो ये आपके इसका राइट आंसर हो जाएगा न्यूटन ने, ठीक है, तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। अगला है प्रकाश वर्ष मात्रक है, तो दूरी का होता है। अगला क्वेश्चन है चार दशमलव जीरो जीरो तीन जीरो में सार्थक अंकों की संख्या पाँच है, ठीक है, एक दो तीन चार और पाँच, इसमें सार्थक अंकों की संख्या पाँच है। या मासिक टेस्ट में भी इसका आपका क्वेश्चन पूछा गया था। ये प्रतिबल का विमीय सूत्र क्या होता है, तो इसका होता है M L minus T minus two, ठीक है। आप विमीय सूत्र और भी तैयार करके रखिए, क्योंकि कहीं भी कोई भी पूछा जा सकता है। पांचवा है एकांक सदिश का परिणाम, जो परिमाण होता है वो एक होता है। जड़त्व के नियम का प्रतिपादन किसने किया, गैलीलियो ने किया था। थोड़ा मैं इसको स्पीडली बताऊंगा ताकि जल्दी आपके कवर हो जाए ये क्वेश्चन, ठीक है। पृष्ठ तनाव का विमीय सूत्र क्या होता है, तो ये पृष्ठ तनाव का विमीय सूत्र होता है M L zero T minus two, ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट है, सदिश राशि है, इनमें से कौन सी सदिश राशि है, तो ये देखिए इसमें आपका जो ऑप्शन नंबर सी यानी आवेग, ये है जो है सदिश राशि है, बन बाकी की जो अदिश राशि है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, दो राशियों का योग अधिकतम होता है जबकि उनके बीच कोण होता है, तो ये होता है जीरो डिग्री, ठीक है। ये ये भी आपका मासिक टेस्ट में पूछा गया था। दसवां क्वेश्चन है, गैसों के अणुओं की गति होती है, तो जो गैस के अणु होते हैं उनकी जो गति होती है वो त्रिविमीय गति होती है, ठीक है, तीनों विमाओं में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन है, अधिकतम क्षैतिज परास के लिए प्रक्षेप का प्रक्षेपण कौन होना चाहिए, तो ये 45 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार पूछा जाता है, ठीक है। तो 45 डिग्री इसका आंसर हो जाएगा। वृत्तीय गति होती है, तो ये आपकी द्विविमीय गति होती है, वृत्तीय गति द्विविमीय गति है। अगला क्वेश्चन है, यदि ए, देखिए आगे देखते हैं, यदि ए क्रॉस बी A vector cross B vector बराबर जीरो हो तो इस स्थिति में क्या होगा? तो इस स्थिति में आपका जो वेक्टर ए है तथा वेक्टर बी ये समांतर होंगे, ठीक है, तो इसका ऑप्शन का सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, पत्थर को ऊपर उठाने पर गुरुत्वीय बल द्वारा किया गया कार्य क्या होता है? तो पत्थर को जब आप ऊपर उठाएंगे तो गुरुत्वीय बल द्वारा जो किया गया कार्य होता है वो होता है ऋणात्मक, ठीक है। कार्य का विमीय सूत्र क्या होता है? ये होता है आपका M L two T minus two, ठीक है, का वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। सिक्सटीन देख सकते हैं, जीरो पॉइंट एक अश्व शक्ति बराबर है, एक अश्व शक्ति होती है सात सौ छियालीस वाट के बराबर, तो जीरो पॉइंट वन कर देंगे तो देखिए जीरो पॉइंट वन का मतलब है, इसका दशमलव हम हटाएंगे तो एक बटे दस, ठीक है, जीरो पॉइंट वन का मतलब है एक बटे दस, तो हम क्या करेंगे इसमें दस का भाग दे देंगे तो ये आपका चौहत्तर दशमलव छः वाट आ जाएगा, ठीक है, तो बी वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन, दो पिंडों की प्रत्यास्थ संगठन संगठन में संरक्षित रहता है, तो इसमें रैखिक संरक्षण जो संवेग होता है और जो आपका गतिज ऊर्जा है ये दोनों ही संरक्षित रहते हैं, ठीक है, तो इसका ऑप्शन गा वाला राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, गा वाला टिक कर लेंगे आप। क्वेश्चन नंबर एटीन है, समान संवेग वाली दो वस्तुओं के द्रव्यमान क्रमशः एम तथा टू एम है, इनकी गतिज ऊर्जा के वन तथा के टू का क्रमशः अनुपात होगा। आपको पता ही होगा गतिज ऊर्जा का सूत्र होता है K equal to one upon two M V square, ठीक है, तो यहाँ पर एक बार एम का मान दो रखेंगे तो दो एम कर देंगे तो दो से दो कट जाएगा, तो ये के बराबर एम we square हो जाएगा, और एक बार आप एम रखेंगे तो के बराबर एक बटे दो एम we square हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर जब आप देखिए फिर से देख लेते हैं इसको, के बराबर क्या है एक बटे दो एम we square, और दूसरी बार हमने टू एम कर दिया इसका मास, तो टू एम we square. अब क्या करेंगे, दो से दो कट जाएगा तो यहाँ पर केवल एम we square बचा और यहाँ पर के बराबर एक बटे दो एम we square बचा। तो यहाँ पर देख सकते हैं दो का हम पूरे में मल्टीप्लाई कर देंगे पूरे समीकरण में इसमें, ठीक है, दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वाला जो दो है इससे क्रॉस हो जाएगा, तो यहाँ पर टू के बराबर एम we square हो जाएगा, ठीक है, एम we square. और यहाँ पर के बराबर एम we square है, एम we square. इसका मतलब है कि जो के है, जो के वन है यानी के वन, जो के टू है, इन दोनों में जो अनुपात है वो दो अनुपात एक है, क्योंकि यहाँ पर दो ज़्यादा है, यहाँ पर एक है, तो दो अनुपात एक इसका आंसर हो जाएगा। इसी प्रकार से कोई और भी दे सकते हैं आपको मास, इसको करना आप सीख लीजिए। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, अदिश राशि है तो विद्युत धारा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब हम रिक्त स्थान देखते हैं जो आपके इन्हीं चैप्टर्स से बन सकते हैं। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? जे जे थॉम्सन ने की थी, ठीक है, याद रखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। मापनकर्ता से होने वाली त्रुटि को क्या कहते हैं? तो मापनकर्ता से जो त्रुटि होती है उसे यादृच्छिक त्रुटि कहते हैं।
अगला क्वेश्चन है, एक न्यूटन कितने डायन के बराबर होता है? तो ये दस की घात पाँच डायन के बराबर होता है, ठीक है। फोर्थ है, एक एंगस्ट्रॉन्ग जीरो दशमलव एक नैनोमीटर के बराबर होता है, ठीक है। ये छोटे छोटे क्वेश्चन इनको आपको याद रखना है। देखिए, मैं ये नहीं कहता कि पूरे क्वेश्चन आपके त्रैमासिक परीक्षा में इसी में से आएंगे, कुछ क्वेश्चन आपके बाहर से भी आ सकते हैं, क्योंकि देखिए किसी भी परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट होता है कि आप कितना भी ज़्यादा पढ़ सकें, जितना आप पढ़ सकते हैं उसको पढ़िए। ये ऐसे क्वेश्चन हैं जो काफ़ी बार पूछे जाते हैं, इसलिए मैंने इनको इंपॉर्टेंट में डाला है, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन देख सकते हैं, पैंतालीस दशमलव पाँच दो छः मीटर में दो सात अंक अंक में लिखा जाएगा तो इसे छियालीस मीटर लिखा जाएगा। छठवां है, क्षेत्रफल खालिस्तान राशि है तो यह सदिश राशि है। सातवां क्वेश्चन है, सदिश ए बराबर three I vector plus four J vector का मापांक पाँच होगा, ठीक है। आसानी से निकाल सकते हैं इसको अपन ऐसे करके, ठीक है। तो आपका निकल आएगा थ्री का नाइन हो जाएगा, फोर फोर जा सिक्सटीन, और ये अंडर रूट में है इसलिए बाहर निकलेगा पच्चीस तो पाँच हो जाएगा, ठीक है। आठवां देख सकते हैं, three I vector plus four J vector की दिशा में एकांक सदिश होगा तो इसका आंसर इस प्रकार से होगा, ठीक है। नौवां है, प्रक्षेप का पथ होता है पर्यावलयाकार, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दसवां है, पृथ्वी की सूर्य के चारों ओर गति द्विविमीय गति होती है। प्रक्षेप पथ के उच्चतम बिंदु पर पिंड का वेग होता है तो you cos theta होता है, ठीक है, you cos theta. आगे बढ़ेंगे, बारहवां क्वेश्चन है, किसी वस्तु में कि उसकी विशेष स्थिति अथवा विकृत अवस्था के कारण जो ऊर्जा होती है उसे क्या कहते हैं? स्थितिज ऊर्जा, पोटेंशियल एनर्जी। अगला देखते हैं तेरहवां क्वेश्चन है, गतिज ऊर्जा के तथा संवेग में संबंध है, तो ये आपका जो संबंध होता है वो होता है के बराबर पी स्क्वायर बटे two M, P equal to, या फिर इसको ऐसा भी लिख सकते हैं P equal to under root two M K, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, शक्ति का एसआई मात्रक वाट होता है। गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा यानी जो आपकी काइनेटिक एनर्जी है और पोटेंशियल एनर्जी को जब मिला देंगे तो आपको टोटल एनर्जी मिल जाएगी, कुल ऊर्जा। सिक्सटीन देख सकते हैं, अश्व शक्ति बराबर होती है सात सौ छियालीस वाट के। ऊर्जा का ऐसा मात्रक जूल होता है। बिलियर्ड बॉल की गति होती है द्विविमीय गति होती है। अब देखते हैं जो सही जोड़ियाँ हैं इनके आंसर हम देख लेते हैं। सही जोड़ियाँ देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बल का मात्रक होता है न्यूटन, कोणीय संवेग का जो मात्रक होता है वो होता है जूल इंटू सेकेंड, ठीक है। और गुप्त ऊष्मा का जो विमीय सूत्र होता है वो इस प्रकार से है, M zero L two T minus two. पतंग की गति त्रिविमीय गति होती है और वेग जो है सदिश राशि है, ठीक है, इसके सामने ही लिखा है। तो इस प्रकार से इनको आप मैच कर लीजिए। आगे देखते हैं, प्रक्षेप की ऊर्ध्वाधर जो ऊंचाई होती है इसका आपको सूत्र बताना है, और जो सभी के जो सूत्र है वो आपको या, याद करने हैं अच्छे से। जो प्रक्षेप की ऊर्ध्वाधर ऊंचाई है, तो प्रक्षेप की गति से रिलेटेड जितने भी सूत्र हैं इनको आपको अच्छे से कंप्लीट करना है, कोई भी पूछा जा सकता है। तो देखिए इसमें हम देख लेते हैं इनका आंसर। प्रक्षेप की जो ऊर्ध्वाधर ऊंचाई है इसका आप मैच कर लेंगे फिफ्थ वाले से, ठीक है। देखिए इसको मैच करना है फिफ्थ वाले से।
U square sine square theta into two G, ठीक है। दूसरे वाले का अधिकतम क्षैतिज परास के लिए ये आप मैच करेंगे सेकंड वाले, सेकंड वाला करेंगे आप फोर्थ से, यानी यू स्क्वायर अपॉन जी। प्रक्षेप का जो उड्डयन काल होता है ये होता है आपका two U sine theta by G, और आई इंटू जे वेक्टर को जब क्रॉस करेंगे तो ये के आएगा, के वेक्टर। अधिकतम ऊर्ध्वाधर ऊंचाई के लिए U square upon two G, ठीक है। इस प्रकार से इनको आप मैच कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं, इसके सभी चैप्टर्स के आप सही जोड़ियाँ हैं ये। देखिए यहाँ पर देख सकते हैं शक्ति का जो फॉर्मूला है वो होता है एफ इंटू वी, और किलोवाट घंटा जो है वह आपको ऊर्जा का मात्रक हो जाएगा। शक्ति का मात्रक वाट होता है, और एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर होता है one point six into ten to the power minus nineteen joule, और एक जूल होता है दस की घात सात अर्ग के बराबर। तो इस प्रकार से सही जोड़ियाँ हो गई। एक शब्द या वाक्य में उत्तर हम देख लेते हैं। एक प्रकाश वर्ष किस भौतिक राशि का मात्रक है? दूरी का। एक फर्मी कितने मीटर के तुल्य है? दस की घात माइनस पंद्रह मीटर के। बल का विमीय सूत्र क्या होता है? M one L one T minus two. अगला है यदि ए वेक्टर और बी वेक्टर परस्पर लंबवत हैं तो ए डॉट बी वेक्टर का मान क्या होगा? तो ये शून्य होगा। शून्य सदिश का परिमाण तथा दिशा लिखिए, ये आपको लिखना है। तो परिमाण इसका शून्य होता है और दिशा कुछ भी नहीं होती है, ठीक है। सिक्स्थ क्वेश्चन देख सकते हैं, किसी संघट्ट में गतिज ऊर्जा संरक्षित रहती है तो किस प्रकार के में रहती है? तो प्रत्यास्थ संघट्ट में रहती है। ऊर्जा किसे कहते हैं? वस्तु के कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहते हैं। यह अदिश राशि है, मात्रक जूल होता है। विमीय सूत्र ये देख लीजिए। आठ में देख सकते हैं आप, कार्य के एसआई मात्रक और सीजीएस मात्रक में संबंध लिखो तो एक जूल बराबर दस के सात अर्ग होता है। तो यहाँ तक इनको कंप्लीट कर लीजिए। अब जो क्वेश्चन है वो हम नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे, ठीक है, नेक्स्ट पार्ट में, क्योंकि वीडियो काफ़ी लेंदी हो गया है, तो नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। तो इतने क्वेश्चन आप कंप्लीट कीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और इसका pdf यदि आपको चाहिए तो टेलीग्राम चैनल को हमारे ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से आपको pdf मिल जाएगा। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना।